इंसानों ने अभी तक समुद्र के कुछ ही इलागों को देखने में सफलता पाई है लेकिन क्या आप जानते हैं कि अनिक जीव जन्तू को अपने अंदर समेटे समुद्र में दुनिया के सबसे खतरनाक मचलिया भी रहती है जो पलक जपकते ही इंसान को मार सकती है आज इस वीडियो में हम कुछ ऐसे ही खतरनाक मचलियों के बारे में जानेंगे पीराना इस मचली को सबसे आदमकोर मचली माना जाता है ये दुनिया के सबसे खतरनाक आदमकोर जीवों में से एक है आपको जानकर हैरानी होगी कि ये मचली आसानी से मातर 30 सेकंड के अंदर ही इंसानी हटी को चबा कर उसका बुरादा बना सकती है इसके अलावा ये इंसान की पूरी बोडी को कुछ ही मिनटों में पूरी तरह से साफ कर सकती है पिराना मचली के इंसानों पर अटेक करने की सबसे अधिक खटना Amazon नदी में सामने आई है और यह मचली Amazon की नदीयों में अधिक मात्रा में पाई जाती है ये मचली दुनिया की अतियंत दुरलब मचलीयों में से एक है और बहुत ही खतरनाक होती है कई जगहों पर इन्हें पेसू भी कहा जाता है बता दे कि इस मचली के मुँ में दाथ है जो की बिलकुल इनसानों की तरह है पूरी तरह से विक्सित एक पेसू मचली करीब 4 फिट लंबी होती है ये ब्राजिल के अलावा पैरिस, सकेंडिनेविया और ओसीनिया में पाई जाती है हाला कि इन जगों के अलावा भी कई नदियों में इनके मिलने की खबरे आती रही है नटक्रेकर मचली जिन छेतरों में पाई जाती है वहां तैराकों को जाने से प्रतिबंधित कर दिया जाता है वेल्स कैटफीस वेल्स कैट फिस के बारे में कहा जाता है कि इसका काटा हुआ महीनों तक नहीं भर पाता है और यही इसकी खास बात है यह मचलिया अपने घर को बचाने के लिए किसी भी हद तक जा सकती है यह मचलिया जादा तर जुंड में हमला करती है और मिंटों में इनसान की बोडी का अस्तित्वी ही खतम कर सकती है अपने छोटे दातों से यह जोड़दा तरीके से काटती है इनके दात इतने जादा खतरनाक है कि यह आसानी से हड़ी को भी तोड़ सकती है अंगलेर फिस दुनिया के सबसे बस सूरत जीवों में सामिल ये मचली अटलांटिक और अंटार्टिक महासागर के गहरे पानी में पाई जाती है इसकी सबसे बड़ी विसिस्ता इसके सिर पर बना लैंप है जिससे छोटे मोटे जीव इसकी तरह आकरसित होकर आते हैं जिसे यह अपना निवाला बना लेती है कॉंगो टाइगर फिस इस प्रकार की मचली आफरीका देस में पाई जाती है इस देस की कॉंगो नदी में यह मचली ऐसे जगह पर मिलती है जिस जगह पर कम ही लोग पहुचते हैं यह मचली यह पिराना से जुड़े होने के चलते पानी में मगर मच को भी आसानी से खा जाती है यह मचली यह इनसान का भी सिकार करने में महीर होती है इनके दाद धारदार और लंबे होते हैं इनका वजन 450 किलो से भी अधिक होता है सौफिस समुद्र की गहराईयों में छुपे राज की तरह सौफिस भी काफी गहराई में पाई जाती है इस मचली की लंबाई सास से 20 फिट तक होती है यह बहुत ही कम दिखाई देने वाली मचली है यह इतनी खतरनाक है कि किसी नेट में भी पकड़ी नहीं जा सकती है अमेरिका के लेक चैंपलेन में पाई जाती है मगर मच के मुखे अकार की इन मचलीयों को क्रोकोडाइल गार के नाम से भी जाना जाता है यह बेहदी खतरनाक मचली है और यह एक ही जटके में इनसान की खोपड़ी को चकना चूर कर सकती है क्विंस लेंड ग्रोपर औस्ट्रेलिया की ब्रिंस बेन नदी में पाई जाने वाली क्विंस लेंड ग्रोपर मचली अपने आसपास किसी भी जानवर को जिंदा नहीं रहने देती है इसकी खास बात यहां होती है कि यहां मचली अपना सेक्स बदल सकती है बहुत सारी मादा मचलियों के बीच में एक नरग्रोपर होता है और यह मचली बहुत कम पाई जाती है